Hello students, welcome back to Geography Guru channel. This is our second episode of class 10th history chapter number 3 Nationalism in India. Bharat me Rastravad. पिछला जो हमारा एपिसोड था वो इंट्रोडक्टरी एपिसोड था। इसमें हमने बात की थी, उस उस एपिसोड में हमने बात की थी हम क्या पढ़ने वाले हैं। हमने बात की थी नेशनलिज्म है क्या, यानी इस चैप्टर में मेन थीम क्या रहने वाली है। आज का जो हमारा एपिसोड है उसमें हम ऑफिशियली आपके NCERT के अकॉर्डिंग सिलेबस है वो स्टार्ट करें। जैसे मैंने बताया था कि 1915 टू 1934 तक की यात्रा है ये चैप्टर। इस एपिसोड में हम यात्रा शुरू करेंगे 1915 से और जाकर के हम रुकेंगे 1918 तक। 15, 16, 17, 18 टोटल 4 ईयर की यात्रा जर्नी हम करेंगे। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं आज के हमारे एपिसोड की। सबसे पहले हम सत्याग्रह को जानने की कोशिश करेंगे कि ये सत्याग्रह है क्या। सत्याग्रह हमारे इस राष्ट्रीय आंदोलन से नज़दीक से जुड़ा हुआ है और इस पूरा जो हमारा चैप्टर है उसके हीरो हैं, सुपरस्टार हैं, वो है गांधी जी। ये पूरा चैप्टर गांधी जी के आसपास घूमता है और हमारे चैप्टर की शुरुआत होती है वो होती है जब गांधी जी 1915 में, कब, जनवरी 1915 में Bharat लौटते हैं। Bharat कहाँ से लौटते हैं? ये Bharat लौटते हैं साउथ अफ्रीका से। गांधी जी नाइनटीन एटीन नाइन्टी थ्री में ब्रिटेन जाते हैं। किस लिए? हायर स्टडी के लिए। ब्रिटेन से फिर वो साउथ अफ्रीका आते हैं और 1915, जनवरी 1915 में साउथ अफ्रीका से वो इंडिया आते हैं। इंडिया आने से पहले भी गांधी जी अफ्रीका में वहाँ के अश्वेत लोगों के लिए, वहाँ के लोगों के लिए संघर्ष कर रहे थे। उन्होंने देखा था किस तरीके से ब्रिटिश गवर्नमेंट है, कॉलोनियल गवर्नमेंट है, वहाँ पर अत्याचार करती है। साथ ही साथ वो Bharat, हालांकि 22 वर्षों से Bharat से कनेक्टेड नहीं थे, यहाँ नहीं थे, लेकिन वो भारतीयों से जुड़े हुए थे। यहाँ के बारे में उन्हें पता था कि क्या हो रहा है और उन्होंने निश्चय किया कि हम Bharat जाना चाहिए मुझे और वहाँ पर आवश्यकता है, ज़रूरत है। तो जनवरी 1915 में वो Bharat लौटे और लौटने के बाद उन्होंने पूरे देश का भ्रमण किया, पूरे देश में घूमे ताकि वो किसानों की समस्याओं को, आम लोगों की समस्याओं को जान सके, ताकि वो जान सके ब्रिटिश रूल क्या कर रहा है वहाँ पर, ब्रिटिश गवर्नमेंट क्या कर रही है। और यहाँ पर आने के बाद उन्होंने सत्याग्रह का विचार दिया था। अब ये सत्याग्रह क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर का बन रहा है। सत्याग्रह के बारे में आप क्या जानते हो? सत्याग्रह गांधी जी का मुख्य हथियार था अंग्रेजों के खिलाफ। सत्याग्रह के विचार में सत्य की भक्ति और सत्य की खोज की आवश्यकता पर जोर दिया था। जो सत्याग्रह शब्द है क्या है, ये दो शब्दों से मिलकर बना है, सत्य जमा आग्रह। सत्य का अर्थ होता है सच्चाई और आग्रह का अर्थ होता है संघर्ष। यानी सत्याग्रह का सरल शब्दों में कहें तो इसका अर्थ है सत्य के लिए संघर्ष, स्ट्रगल फॉर ट्रूथ, सत्य के लिए संघर्ष करना, उसके लिए खड़े रहना। गांधी जी का कहना था कि यदि संघर्ष सत्य के लिए है और अन्याय के विरुद्ध है, तो हमें क्रोध, आक्रमण, हिंसा की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अंत में लड़ाई जो है वो केवल और केवल सत्य की होनी है। ये अहिंसक एक सत्याग्रह था, एक हथियार था जो अंग्रेजों के खिलाफ गांधी जी ने प्रयोग किया और भारतीयों को भी मोटिवेट किया कि वो सत्याग्रह का उपयोग करें। यह उत्पीड़न और अन्याय के खिलाफ एक गैर आक्रामक शांतिपूर्ण जन आंदोलन था। ये एक नैतिक बल था, शारीरिक बल नहीं था। गांधी जी का कहना था कि हमें सहन करने के लिए ज़्यादा शक्ति की आवश्यकता होती है आक्रमण करने के बजाय। तो ये गांधी जी ने सत्याग्रह का उपयोग किया था। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है सत्याग्रह क्या है। सत्याग्रह गांधी जी का प्रमुख हथियार था जो उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ प्रयोग किया। ये एक अहिंसक हथियार था। सत्याग्रह शब्द है वो दो शब्दों से मिलकर बना, सत्य जमा आग्रह, यानी कि सत्य के लिए संघर्ष। और गांधी जी का कहना था कि अगर हमारा कारण सही है और अगर हम अन्याय के खिलाफ संघर्ष करें तो हिंसा करने की कोई आवश्यकता नहीं है, अंत में जीत सत्य की ही होनी है। तो ये सत्याग्रह था जिसका विचार गांधी जी ने सबसे पहले दिया और उनके सभी आंदोलनों में सत्याग्रह शामिल रहा। अब गांधी जी ने इस हथियार को लेकर के जो सत्याग्रह था 1916, 17 और 18 में तीन आंदोलन किए, तीन सत्याग्रह कह सकते हैं। ये आपके 5 मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि गांधी जी के शुरुआती सत्याग्रह कौन कौन से थे, और अलग से भी पूछा जा सकता है। तो ये 1916 से 1918 के बीच में गांधी जी तीन स्थानों पर अलग अलग सत्याग्रह करते हैं और तीनों जो सत्याग्रह होते हैं वो सफल रहते हैं। अब कौन से सत्याग्रह थे? सबसे पहले 1916, 1916 में पहला जो सत्याग्रह गांधी जी का होता है वो होता है चंपारण आंदोलन। 1916 में किया जाता है। कहाँ किया जाता है? चंपारण में। इसके मुख्य नेता कौन होते हैं? गांधी जी होते हैं। किसके पक्ष में होता है? ये होता है वहाँ के इंडिगो फार्मर, जो नील की खेती करने वाले किसान होते हैं, उनके पक्ष में होता है। नील की खेती करने वाले किसान कृषि करना नहीं चाहते थे। अंग्रेज ज़बरदस्ती कृषि करवाते थे और लगभग 15% जो भूमि थी उसके ऊपर नील की खेती करना अनिवार्य थी और सारी फसल अंग्रेज़ों को लगान रेवेन्यू के तौर पर देनी पड़ती थी। और ये सबसे उपजाऊ ज़मीन के ऊपर होती थी, बहुत देखभाल की आवश्यकता होती थी। जब वो 15% नील की खेती करते थे, बाकी फसल के लिए ना समय बच पाता ना उपजाऊ ज़मीन बच पाती थी। किसान तंग थे और गांधी जी से रिक्वेस्ट की, क्योंकि वो ऑलरेडी अपनी एक पहचान बना चुके थे साउथ अफ्रीका में। तो गांधी जी यहाँ पहुँचते हैं 1916 में और चंपारण आंदोलन करते हैं वहाँ के नील की खेती करने वाले किसानों के पक्ष में। सत्याग्रह का उपयोग किया जाता है। आंदोलन लंबा चलता है। अंत में अंग्रेजों को सत्याग्रह के सामने, गांधी जी के सामने झुकना पड़ता है और गांधी जी की मांगें मान ली जाती है। ये पहली जीत होती है किसी भारतीय की अंग्रेजों के खिलाफ। तो ये चंपारण आंदोलन था। तो ये 3 मार्क्स में अगर आए तो आपको कुछ डिटेल्स बतानी है, कब हुआ, कहाँ हुआ, मुख्य नेता कौन थे, किसके लिए हुआ और इसके परिणाम क्या निकले, कौन से हथियार उपयोग में लाए। तो हथियार सत्याग्रही था सब में। ओके, उसके बाद दूसरा जो आंदोलन था 1917 में, वो था खेड़ा आंदोलन। 1917 में गांधी जी ने गुजरात के खेड़ा में वहाँ के किसानों के समर्थन में एक सत्याग्रह का आयोजन किया था। कहाँ हुआ? खेड़ा में हुआ। कब हुआ? 1917 में हुआ। मुख्य नेता कौन थे? गांधी जी थे। किसके लिए हुआ? वहाँ के किसानों के लिए हुआ। क्यों हुआ? वहाँ के किसान लगातार तीन वर्षों से अकाल जैसी स्थिति पड़ रही स्थिति थी, अकाल पड़ रहा था। उस स्थिति के कारण वो लगान नहीं दे पा रहे थे। अंग्रेज अधिकारी जबरदस्ती लगान वसूलना चाहते थे। तो गांधी जी उन किसानों के समर्थन में आंदोलन करते हैं, जिसे हम खेड़ा आंदोलन कहते हैं। इस आंदोलन में एक और मुख्य नेता, हमारे देश के मुख्य नेता सरदार वल्लभ भाई पटेल है, वो भी गांधी जी को सहयोग देते हैं और वहाँ पर आंदोलन किया जाता है। तो ये जो आंदोलन था ये भी काफ़ी समय तक चलता है। अंत में अंग्रेज़ों को झुकना पड़ता है, गांधी जी की मांग को मानना पड़ता है और ये आंदोलन भी सफल आंदोलन रहता है। तो ये खेड़ा आंदोलन था जो 1917 में हुआ था। उसी वक्त जब सरदार पटेल ने आंदोलन किया था तो उन्होंने बारदोली में किया था, जो पास में लगता इलाका है। तो ये दूसरा आंदोलन था। गांधी जी के शुरुआती आंदोलन की बात करें, 1916 चंपारण, 1917 खेड़ा आंदोलन। 1918 में वो बैक टू बैक तीसरा एक हिट आंदोलन देते हैं, सफल आंदोलन देते हैं। वो आंदोलन होता है अहमदाबाद आंदोलन। कब हुआ? 1918 में। कहाँ हुआ? अहमदाबाद में हुआ। किसने किया? गांधी जी ने। किसके लिए किया? मिल वर्कर्स, मिल श्रमिकों के पक्ष में। मिल श्रमिक वहाँ के जो मिल वर्कर थे अहमदाबाद की मिलों के, वो सड़कों पे उतर आते हैं। उनकी मांगे थी काम करने के घंटे कम किए जाएं, उनकी मांगे थी वेतन में बढ़ोतरी, उनको नौकरी से निकाल दिया जाता है। तो उनके पक्ष में गांधी जी, क्योंकि ये गलत था, अन्याय था, तो उनके पक्ष में गांधी जी आंदोलन करते हैं, सत्याग्रह करते हैं, सत्याग्रह का प्रयोग करते हैं और ये आंदोलन सफल रहता है। लंबे समय तक ये आंदोलन चलता है और अंत में अंग्रेजों को उनकी मांगों को मानना पड़ता है। इस पर इस तरीके से दूसरा जो आंदोलन था गांधी जी का, जो तीसरा आंदोलन था बैक टू बैक, वो भी सफल आंदोलन रहता है। तो ये यहाँ पे मैप वर्क मैं दे रहा हूँ, उसमें आप चेक कीजिए कि कहाँ पर ये आंदोलन हुए थे। इंपॉर्टेंट है मैप वर्क के लिए। यहाँ पे मैं तीनों स्थान आपको दिखा रहा हूँ, थोड़ा सा देखने की कोशिश कीजिए। ये पहला आंदोलन कहाँ हुआ था? चंपारण। ये यहाँ पे ये जो प्लेस दिखाया गया है ये चंपारण है बिहार में। यहाँ पे गांधी जी अपना पहला आंदोलन करते हैं, चंपारण सत्याग्रह। दूसरा जो सत्याग्रह होता है 1917 में, वो खेड़ा में होता है यहाँ पे। तीसरा जो सत्याग्रह होता है वो अहमदाबाद में होता है, यहाँ गुजरात में। तो ये तीन महत्वपूर्ण सत्याग्रह थे जो शुरुआती वर्ष में गांधी जी ने किए थे और तीनों ही सफल रहे थे। इन तीनों के बारे में एक लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। तो ये था हमारे शुरुआती सत्याग्रह जिनके बारे में हमने थोड़ा थोड़ा जाना और आपको बताया कि आपको किस तरीके से लिखना है, कौन से पॉइंट्स हमें अच्छे से याद करने हैं। उसके बाद हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं।
1918 में, जैसा कि हमने जब चैप्टर के शुरुआत में कंटेंट पढ़ा तो हमने बात की थी कि 1918 में दो महत्वपूर्ण घटनाएं घटित होती है। प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति, वर्ल्ड वॉर फर्स्ट की समाप्ति होती है, और दूसरी अहमदाबाद आंदोलन। तो अहमदाबाद आंदोलन के बारे में पढ़ लिया, अब विश्व युद्ध की बात करते हैं। प्रथम विश्व युद्ध जो 1914 से 1918 के बीच में होता है, ये Bharat के ऊपर भी इसके काफ़ी सारे प्रभाव पड़ते हैं। Bharat को भी ये प्रभावित करता है, कई तरीके से प्रभावित करता है। और जो प्रभाव पड़ते हैं वो दो तरीके से, एक तो प्रभाव पड़े, ये क्वेश्चन हमारा बनता है कि क्या प्रभाव पड़े। दूसरा ये कि इस विश्व युद्ध ने Bharat me Rastravad के विकास में योगदान दिया, यानी इनडायरेक्टली गांधी जी की कांग्रेस पार्टी की हेल्प की। कैसे की, कौन सी परिस्थितियां थी कि और ज़्यादा गुस्सा भर गया अंग्रेजों को लेकर के, चलिए हम जानते हैं कि क्या क्या हुआ था। तो चलिए हम पहले जो कारण था कि प्रथम विश्व युद्ध ने एक नई आर्थिक और राजनीतिक स्थिति बनाई। जो प्रथम विश्व युद्ध था उसके कारण एक नई परिस्थितियां हैं वो उभर के सामने आती है, क्योंकि ब्रिटेन ने उसको बहुत घाटा लॉस उठाना पड़ा था प्रथम विश्व युद्ध के कारण, और उस भारी जो लॉस था उसको पूरा करने के लिए उन्होंने सीमा शुल्क, इंपोर्ट ड्यूटी और इनकम टैक्स बढ़ा दिए। सीमा शुल्क को बढ़ा दिया था और जो इनकम टैक्स थी उसकी शुरुआत कर दी, यानी कि करों में भारी वृद्धि, सीधा ही लिख सकते हो, करों में भारी वृद्धि की गई। पहला असर ये पड़ा कि जैसे विश्व युद्ध समाप्त हुआ करों में वृद्धि कर दी गई और इसका बोझ किसके ऊपर पड़ा, भारतीयों पर, यानी कि करे वो और भरे हम, ऐसा किया तो ना नेचुरली सी बात है कि भारतीयों में गुस्सा भरा कि अंग्रेज तो कुछ गलत करें। दूसरे ये था कि विश्व युद्ध के दौरान ही जब विश्व युद्ध चल रहा था कीमतों में वृद्धि हुई, महंगाई में बढ़ोतरी हुई, और महंगाई में बढ़ोतरी होने का सीधा सा असर आम लोगों पर पड़ा। आम लोग नाराज हो गए, और ज़्यादा नाराज हो गए अंग्रेजों से, क्योंकि महंगाई में बढ़ोतरी, इतनी अधिक बढ़ोतरी पहली बार हुई थी अंग्रेजों के दौरान। तो ये भी एक कारण था कि इससे भी अंग्रेज नाराज थे, यानी कि दो कारण हो गए, एक तो करों में वृद्धि की गई, दूसरा महंगाई में वृद्धि हुई, जिसके कारण भारतीय लोगों में गुस्सा था अंग्रेजों को लेकर के, वो खुश नहीं थे उनसे। तीसरा कारण ये था, जैसे जैसे युद्ध लंबा खींचता गया, सैनिकों की आपूर्ति करने के लिए गांवों को बुलाया गया, गांवों से जबरदस्ती जबरन सेना में भर्ती किया गया लोगों को, इससे लोगों में व्यापक गुस्सा था, तो इससे भी भारतीय लोग थे वो नाराज थे। चौथा था, प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद जो अंतिम वर्ष थे, Bharat के कई हिस्सों में 1918 से 21 के बीच में फसलें खराब हो गई अकाल के कारण, जिसके कारण भोजन की कमी हो गई। इसी वक्त इन्फ्लुएंजा एक महामारी, जैसे कोविड अब चल रहा है, इसी प्रकार की भयंकर महामारी उस वक्त पूरे विश्व में फैली हुई थी। Bharat, बंगाल, महाराष्ट्र, गुजरात ये विशेष तौर पर चपेट में थे।
तो वो महामारी थी, उसके कारण भी सब कुछ जिम्मेवार ठहराया गया अंग्रेज़ों को, क्योंकि उन्होंने अच्छे से मैनेज नहीं किया था सिचुएशन को। तो इसके कारण भी भारतीय भारतीय नेता सब नाराज़ थे अंग्रेज़ों से। 1921 की जनगणना के अनुसार लगभग 12 से 13 मिलियन लोग थे वो अकाल और महामारी के कारण मारे गए थे उस वक्त। जिनका मेरी तरह मैथ्स कमज़ोर है उनको बता दूं कि एक मिलियन में 10 लाख होते हैं, यानी कि 120 से 130 लाख लोग मारे गए थे। 120 से 130 लाख लोग मारे गए थे। तो ये भी एक कारण था कि अंग्रेज़ों से भारतीय लोग खुश नहीं थे उस सरकार से। प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद बेरोजगारी के साथ साथ बेरोजगारी भी बढ़ी और गरीबी भी बढ़ी। बेरोजगारी क्योंकि जिनको काम धंधा मिल गया था, जैसे कारखानों में काम धंधा अधिक मिला, दूसरा सेना में जबरन भर्ती भी किए गए थे, लेकिन बाद में दोबारा निकाल दिया गया। तो बेरोजगारी भी बढ़ी, गरीबी भी बढ़ी, इससे भी आक्रोश था भारतीय लोगों में अंग्रेजों को लेकर के। तो इन सभी कारणों से, जितने भी कारण थे, उनसे भारतीय लोगों में काफ़ी ज़्यादा असंतोष फैल गया। उन्हें लग रहा था कि ऐसे नहीं चलने वाला लंबे समय तक, लंबे समय तक हम नहीं सहन करेंगे। और इसने Bharat me Rastravad के उदय का मार्ग प्रशस्त किया। यानी उन्होंने अपनी दुर्दशा के लिए जिम्मेवार ठहराया औपनिवेशिक सरकार को, और औपनिवेशिक सरकार के प्रति गुस्सा जो पहले से था वो बढ़ा। और भारतीय जो लोग थे उन्होंने गांधीवादी जो आंदोलन थे, गांधी जी के आंदोलन थे, कांग्रेस पार्टी थी, उसके साथ जुड़ने का फैसला किया। इस तरीके से प्रथम विश्व युद्ध ने Bharat के लिए, राष्ट्रवाद के लिए अनुकूल परिस्थितियां बनाई। अगर प्रथम विश्व युद्ध नहीं होता तो हो सकता है ग्रामीण Bharat के लोग थे वो संतुष्ट रहते, इतनी ज़्यादा संख्या में ना जुड़ पाते देश के साथ या राष्ट्रवाद के साथ। तो ये दो तरीके से आपका क्वेश्चन बोर्ड एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। पह, पहला, प्रथम विश्व युद्ध के Bharat के ऊपर क्या प्रभाव थे। दूसरा, प्रथम विश्व युद्ध ने कैसे Bharat me Rastravad के उदय में सहायता की। ओके, अब हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं और उस नेक्स्ट टॉपिक की बात करेंगे हम नेक्स्ट एपिसोड में। आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लग रहा होगा, चैप्टर सबको समझ में आ रहा होगा। डीपली भी जा रहे हैं क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे NTSE की तैयारी कर रहे हैं, तो कोई भी पॉइंट छूटना नहीं चाहिए। तो ऐसे ही पढ़ते रहिए, तैयारी करते रहिए। अगर लेक्चर अच्छा लग रहा है, वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हमारे साथ बने रहिए। Thank you, bye bye, take care, have a nice day.